दुनिया की बड़ी वैकल्पिक चिकितसा पद्धितियों में से एक है होमियोपैथी जो 85 से अधिक देशों में प्रचलित है तथा ये 100 करोड से अधिक लोगों के विश्वास का प्रतीक है भारत में आज 3 लाग से ज्यादा रजिस्टर्ड होमियोपैथिक डॉक्टर, 258 होमियोपैथी महाविद्याले, 300 से अधिक होमियोपैथिक दवा निर्माता कंपनिया है वर्ष 1796 लाइक क्योर्ज लाइक समय समयती सैमुल हैनिमन होमियोपैथी के जनक सैमुल हैनिमन ने आज से 226 वर्ष पूर, 1796 में लाइक क्योर्ज लाइक के मूल मंत्र के साथ इसे जर्मनी में प्रारंभ करते हुए ये सोचा भी नहीं होगा कि ये पद्धिती अगली सदी के हिंदुस्तान की चिकित्स प्रणाली में मील का पत्थर साबित होगी लगभग 200 वर्ष पूर्वि जर्मनी मिशनरीज के माध्यम से ये भारत में प्रयोग के तोर पर लाई गई थी परन्तु आज होमियोपैथी दुन्या में सबसे अधिक विक्सित हिंदुस्तान में हो रही है आजादी का 75 वां वर्ष भारत अमरित महत्सव के रूप में मना रहा है भारत की आत्म निर्भरता के इस एक गौरवमई उत्सव में होमियोपैथी का भी अपना योगदान है वर्ष 1849 पंजाब के महराजा रनजीत सिंग का इलाज होमियोपैथी के जनक सैम्वल हैनिमन के अनुयाई डॉक्टर होनी बर्गर ने सफलता पूरवक किया इसके बाद पूरे देश में इसकी ख्याती बढ़ने लगी खास तोर पर बंगाल में फैली हैजा की महामारी के रोक थाम में होमियोपैथी की एहम भूमिगा के कारण होमियोपैथी कोलकाता में पैर पसार पूरे बंगाल में फलने फूलने लगी बाबु राजिंदर लाल दत भारत के पहले होमियोपैथिक चिकत सक थे डॉक्टर महेंदरलाल सरकार पहले एलोपैथिक चिकित सक थे जिन्होंने होमियोपैथी को अपनाया। होमियोपैथी से कई असाध्य बिमारियों के इलाज में चमतकारिक परिणाम मिला तो इसका वर्चस्व पूरे देश में हो गया। इसी दौरान होमियोपैथी पद्धिती के बारे में ज्यान वृद्धी के लिए वर्ष 1881 में कोलकाता होमियोपैथी मेडिकल कॉलेज की स्थापना भी की गई। हिंदुस्तान में होमियोपैथी का सफर नामा। वर्ष 1948 संसद में होमियोपैथी चिकित्सा को माननेता देने का प्रस्ताओ पेश किया गया। वर्ष 1950 डॉक्टर केजी सकसेना को प्रथम राष्टुपती डॉक्टर राजेंदर प्रसाद का निजी चिकित्सक नियुक्त किया गया। 10 अप्रेल 1955 डॉक्टर साम्यूल हैनिमन की जन्म दिवस पर विशेश डाग टिकट जारी किया गया। होमियोपैथिक वैधानी केवं स्वायत निकायों की स्थापना का दशक। 1970 के दशक में राश्ट्रियो होमियोपैथी संस्थान के स्थापना के उपरांत होमियोपैथी का विस्तार बहुत तेजी से हुआ. खास तोर से 1973-74 के दौर में जब संसद में होमियोपैथी चिकितसा पद्दिती को माननेता देने के लिए केंदरिये परिशद बनाने के लिए बिल पास हुआ. CCH यानि Central Council of Home Nepathy की स्थापना अगस्थ 1974 में की गए. वर्ष 1975, कुलकाता में National Institute of Home Nepathy एवं घाजियाबाद में होमियोपैथी फार्मकोपिया लिबॉरटरी की स्थापना की गए. सरकारद्वारा 1969 में CCRIMH केंदरिये भारतिये चिकितसा एवं होमियोपैथी अनुसंधान परिशद की स्थापना की गए. वर्ष 1978 में सभी वैकलपिक पद्धतियों के विकास के लिए अलग-अलग अनुसंधान परिशदों का गठन किया गया. इसी समय होमियोपैथी के अनुसंधान विस्तार के लिए केंद्रिय होमियोपैथी अनुसंधान परिशत का गठन, होमियोपैथी के क्षित्र में औशधी मानेकी करण, औशधी प्रमानी करण, नैदानिक अनुसंधान, मौलिक अनुसंधान, नैदानिक सत्यापन, औशधी प विस्तार की ओवर अग्रसर है, जिसमें से डौक्टर डीपी रस्तोगी केंद्रिय अनुसंधान संस्थान नॉइडा, प्रसिद्ध है होमियोपैथी दवाएं विक्सित करने के लिए. राश्ट्री होमियोपैथी मानसिक स्वास्थ अनुसंधान संस्थान कोट्रेयम प्रसिद्ध है मानसिक रोगियों की चिकित्सा के लिए तथा डॉक्टर अंजली चैटरजी क्षित्रिय होमियोपैथी अनुसंधान संस्थान कोलकाता अपनी अत्याधुनिक विशानों विज्ञान प्रयोग शाला के लिए प्रसद्ध है वर्ष 1989 में CCH ने होमियोपैथी के शिक्षन के क्षित्र में पोस्ट ग्राजवट स्तर की पढ़ाई शुरू की वर्ष 1995 में स्वास्थ मंत्राले के अधीन भारती चिकित्सा एवं होमियोपैथी विभाग बनाया गया और वर्ष 2003 में इसका नाम बदल कर आयूरवेद, योग और प्रकृतिक चिकित्सा, युनानी, सिध्ध और होमियोपैथी आयोश विभाग हुआ माननी नरेंदर मोदी के 2014 में प्रधान मंत्री बनने पर वेकल्पित चिकित्सा पद्धतियों को अधिक महत्व देने के लिए आयोश विभाग को अलग मंत्राले के रूप में स्थापित किया गया और इसी पहल में होमियोपैथी को विशेश प्रात्मिक्ता देने के प्रयास तेज कर दिये गए इस मंत्राले एवं चिकित्सा पद्धतियों के लिए अलग से बजट का प्रावधान किया गया जोगत आठ वर्षों में 400% तक बढ़ा आयूश, आयूरवेदा, योगा, निच्रोपैथी, युनानी, सिद्धा, सोवारेगपा, होमियोपैथी अपने अजादी की पसतुर बर्ष का जशन अजादी की अमरिट महुच्चप की रूप में मना रहा है यह रोजगार से लेकर सिख्षा और स्वास्टा जैशे बनियादी विकास की सेट्र में आत्मनिभर होने का उच्चप है आयूस मन्तालय भी इस अमरिट महुच्चप में शिकिच्चा की बैकल्पिक पढ़ट्यू के सेट्र में आत्मनिभर होने की गुरब से असूटा नहीं है मन्तालई सभी बैकल्पिक पढ़टिव अठाट अवर्वेत इनानी योग परकितिक चिकिच्चा सिध्धा सिवारिकपा एबंग हमियोपिथी की विकास में करियरत है मुझे यह कहते हुए गरब हो रहा है कि हमियोपिथी चिकिच्चा पढ़टि भले ही दोसर बर्ष पूर्प जर्मन मिशनारी की द्वारा भारत में लाए गए लेकिन इसकी लुप्रियता आस संपुर्ण बिश्य की तुलना में भारत में सरबाधिक है इस पढ़टी में जन जन का विश्वास भारत की कोने कोने में उपलप्ठ चिकिच्चा केंडर के टट्ट और उसमें आने वाले रुगियों की शेंखा से ही साबित होता है आयूस मनटालय होमेपिथि चिकिच्चा पध्धती के विकास और जन जन तक पुंसाने के लिए पठ्टिबट है वर्ष 2021 में एक एधिहासिक पहल हुई होमियोपैथी के लिए अलग से राष्ट्री होमियोपैथी आयोग का गठन राश्ट्री होमियोपैथी आयोग देश भर में 258 कॉलेज की सहायता से होमियोपैथी की शिक्षा और प्रशिक्षन कराकर होमियोपैथी के चिकित्सक तयार कर रहा है होमियोपैथी की कुछ खास बातें दीश में आज करोणों लोग होमियोपैथी आधारित चिकितसा से लाभान वित हो रहे हैं। ये दवाईयां दूद मुहे बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर आयो वर्ग को आसानी से दी जा सकती है। और सबसे बड़ी बात इन होमियोपैथी दवाओं का कोई गंभीर साइड एफेक्ट भी नहीं होता। साथ ही साथ कीमत कम होने से गरीब से गरीब इनसान भी इसे खरीदने में समर्थ है। पूरा इलाज रोगी के लक्षणों पर आधारित होता है। होमियोपैथी के विकास में योगदान के लिए देश के सर्वच पुरस्कारों में से एक पदमुश्री से साथ होमियोपैथिक चिकतसकों को सम्मानित किया जा चुका है। होम्योपैथी में बेहतर दवाओं की उपलब्धता के लिए सतत अनुसंधान किये जा रहे हैं तथा दवाओं में प्रयुक्त किये जाने वाली ओशधी कृशी को भी प्रोचसाहित किया जा रहा है ताकि देश में निर्मित दवाईयां वैश्विक फार्मा कोपियोल मानक के अनुरूप हो सबको नमस्कार भारत चिकिचा किया रूप से वीता पूर्ण देशे राष्टिय स्वास्थय निती 2017 आधुनिक चिकिच्षा और आयुस प्राणालियों दोनों के एकिकरन को बढ़ावा देती है सरकार आयुस प्राणालिके मुन्यादी ढाचे, सिक्षा तथा स्वास्थय देखबाल सेवाओं को जमिनिस्तर पर बढ़ाव देती है इसे विश्वास्थतर पर स्विकार्य बनाने और भारत को कलियान परियाटन के लिए एक मंतवय के रूप में स्थापित करने पर भी जोर देती है मंत्रालाई अपनी विभीन्न केंदर प्रव्यजित योजनाओं के माध्यम से भारत में होमियोपथी को लोगों की पसंद का केंदर बनाने तथा इसके विश्थार का समर्षन करता है केंदरिये होमियोपथीक अनुसंधान परिशद होमियोपथी में एक सिर्ष निकाई वैगनानिक अनुसंधान के विभीन्न पहलों में अनुसंधान के लिए जिम्यदार है राश्ट्रिय होमियोपेथी आयोग होमियोपेथी की सिक्षा और प्रवसिक्षन को बढ़ावा देने के लिए गठित हुआ है और भारतिय चिकित्षा एवं होमियोपेथी पेसद सहीता आयोग दवाओ की गुनोता मानकों की स्थापना के लिए जिम्मदार है आईए आजादी के अमरित महोत्सव में होमियोपैथी के उपयोग को बढ़ावा देकर विश्व को उत्तम स्वास्थ की सोगा दे को सबस्भाउै खात्रादी निएखी में जासरे झाले में स्वास्भाउबता ुटलो ट्राम। झाल झाल झाल